Hello, how to start export import business video series में आपका स्वागत है। यहाँ पे मैं ये वीडियो में आपको बताऊंगा how to find buyer for export. Yes, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है बायर। Export करना है तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है बायर। तो वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा। और आपने मेरे वन टू फोर पार्ट नहीं देखे तो आप आ, मेरे YouTube चैनल में चाहिए, वहां पे प्लेलिस्ट होगा, वहां पे वन टू फोर पार्ट मिल जाएंगे आपको how to start export import business. तो उसमें पूरा आपको इंफॉर्मेशन मिलेगा। और मेरे वीडियो अच्छे लगते तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और भी लोगों को इंफॉर्मेशन मिल सके। Let starts. हमें Export करना है तो सबसे इंपॉर्टेंट है बायर। तो वेज ऑफ फाइंडिंग बायर मैं आपको डिटेल में यहां पे बताऊंगा। सबसे पहला वे जो है वो है सोशल मीडिया। यस, आप Export के लिए बायर फाइंड करना चाहते हो तो आपको कम खर्चे में, यस, कई लोग मेरे पास आते हैं, मेरी ट्रेनिंग में आते हैं, वो, वो बोलते हैं कि सर कम खर्चे में बायर कैसे ढूंढा जाए। तो आप सोशल मीडिया का यूज कर सकते हो और सोशल मीडिया के यूज से आप कम खर्चे पे अपने घर पे बैठे बैठे आपकी प्रोडक्ट के लिए आप बायर ढूंढ सकते हो। यस, इसमें क्या करना आपको, देखो मैं आपको बताऊं, आपको Facebook का यूज करना है, आपको Linkedin का यूज करना है, आपको Instagram का यूज करना है, व्हाट्सएप है। तो यहाँ पे मेन ये जो सोशल मीडिया है उसका आप यूज कर सकते हो। अब इसका यूज कैसे करना है मैं प्रैक्टिकली बताता हूँ। पहले तो हर सोशल मीडिया पे आपका प्रोफाइल बनाना है, कंपनी का पेज या कंपनी का प्रोफाइल बनाना है। अगर आपको आता है तो खुद बना बनाइए, वरना कोई डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी जो ये काम करती है उसको हायर कीजिए। यहाँ पे मैंने दिया है फॉरएवर डिजिटेक। अब फॉरएवर डिजिटेक करके कंपनी जो है वो एक काम में ही स्पेशलाइज है, तो आप उसको कांटेक्ट करके सोशल मीडिया मार्केटिंग आप करवा सकते हो और आपकी प्रोफाइल आप उससे उससे बनवा सकते हो। फॉरएवर डिजिटेक डिजिटेक करके उसका जो है वेबसाइट भी है, आप वहां पे विजिट कर सकते हो या यहाँ पे नंबर दिया है। तो करना क्या है, सबसे पहले अच्छी प्रोफाइल बनानी है। और सबसे जो मेन Export में क्वेश्चन आता है वो डिटेल में ये आता है कि सर बायर हम पे ट्रस्ट कैसे करेगा। तो जब सोशल मीडिया आप बनाओ तब इसमें एक, एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान में रखनी है कि वहां पे ग्रुप में फोटो डालो। देखो यहाँ पे मैं ग्रुप में फोटो डाली है, तो ग्रुप में फोटो डालो तो क्या लोगों को ट्रस्ट बढ़ता है इससे, या इससे लोगों को ट्रस्ट बढ़ता है और वो आप पे ट्रस्ट करेंगे और आपको ऑर्डर दे सकते हैं। यस, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। तो आपका अच्छा प्रोफाइल बनाओ, अच्छी आपकी प्रोडक्ट के बारे में पोस्टिंग ऑनलाइन करो, तो आपको बायर वहां से अट्रैक्ट होकर आपके पास आएगा, आपके पास इंक्वायरी करेगा, आप वो इंक्वायरी को डन कर सकते हो। तो सोशल मीडिया का आज के दिन में आप यूज कर सकते हो। दूसरा है B to B website. Yes, B to B website बहुत ही इंपॉर्टेंट है इंटरनेशनल बिजनेस में। आप बी टू बी वेबसाइट में पेड में सर्विस ले सकते हो। वो लोग इंक्वायरी देते हैं। बता दूं मैं आपको, बी टू बी वेबसाइट बोल रहे हम बायर देंगे, वो B to be website buyer नहीं देती देते हैं, वो लोग इंक्वायरी देते हैं, लीड देते हैं, बायर कोई नहीं देता है। प्रैक्टिकल है, मैं प्रैक्टिकल से जो है आपको बताऊंगा, क्योंकि वो लोग बोलते हैं कि मैं बी टू बी साइड से बोल रहा हूं, मैं आपको हम आपको बायर देंगे, वो आपको लीड देंगे। बी टू बी साइट बहुत अच्छी है, बट आपको आ, उसका ध्यान रख के, इनसाइड चीजें जान के ध्यान रख के इसमें पेड में रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन करो, आपको लीड्स मिलेगी, इंक्वायरी मिलेगी, आप उसको डन कर सकते हो। तो B to B site is one of the great way to finding buyers. जैसे कि इंडिया मार्ट है, अलीबाबा है। आ, उसके बाद है trade fair and exhibitions. Yes, तो आप बायर फाइंड करने के लिए ट्रेड फेयर Visit कर सकते हो या अपना स्टॉल लगा के एग्जीबिट भी कर सकते हो। तो मैं regularly international trade fair visit करता हूँ, मैं regularly international trade fair visit करता हूँ। देखिए आप देख, मैं जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है, अभी रिसेंटली मैं GulFood दुबई में गया था, बहुत सारे लोग मेरे साथ आए थे, तो मैं वहाँ पे गया था और पूरा देखा मैंने। देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पहले तो टारगेट मार्केट आपका होना चाहिए, वो टारगेट मार्केट आपका है तो उसके साथ आप आपको उसे बात करने की, हम इसका सप्लायर है। जैसे कि मैं आपको प्रैक्टिकल बताऊं कि GulFood है, फूड का एग्जीबिशन था, तो वहां पे मेरा जो प्रोडक्ट था वो ग्लास का प्रोडक्ट, जैसे ग्लास की बोतल वगैरह आती है, तो जितने भी हनी वगैरह के स्टोर थे, हनी वगैरह के स्टोर थे, जो हनी को ग्लास का बॉटल लगता है आपको मालूम है, तो उसको जाके मैं बोला कि मैं एक्सपोर्टर हूँ इंडिया से और हम लोग ये बॉटल Export करते हैं, आपको चाहिए तो ये मेरा विजिटिंग कार्ड, आप कभी भी कांटेक्ट कर सकते हो। तो मैंने वहां से लीड जनरेट किया। क्या किया? लीड जनरेट किया और लोगों से आज के दिन में उसके सैंपल भी वहां से, देखो इंटरनेशनल बिजनेस में वहां से भी सैंपल आते हैं, ऑलरेडी आ चुके हैं, तो उसके ऊपर काम भी चल रहा है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि हमें वहां जाके लोगों को अप्रोच करना है। तो एग्जीबिशन, इसमें क्या करना है आपको, अटेंड ट्रेड फेयर, वहां जाना है। इसके तो दो तीन है कि एक है आप वहां पे जाओ Visit करो, एक है आप स्टॉल लगाओ और उसका डायरेक्टरी भी आप लेके लेके आ सकते हो। मैं खुद GulFood एग्जीबिशन का डायरेक्टरी मैं खुद लेके यहाँ पे आया हूँ और मेरे स्टूडेंट है उसको मैं हम मैं फ्री में दे रहा हूँ, क्योंकि उसका काम होना चाहिए, लोगों का काम होना चाहिए। तो एग्जीबिशन बहुत ही अच्छा वे है बायर फाइंड करने के लिए, पर वो आप, आपको आना चाहिए। पहले आप प्रिपरेशन करो, प्रिपरेशन करो, फिर उसके बाद आप एग्जीबिशन में जा सकते हो। दूसरा है ट्रेड डेलीगेशन, तो आप ट्रेड डेलीगेशन में जा सकते हो। आप क्या कर सकते हो, ट्रेड डेलीगेशन में अलग अलग कंट्री में जा सकते हो और वहां पे आपके टारगेट मार्केट के बायर ढूंढ सकते हो। उसके बाद आता है Export प्रमोशन काउंसिल, हमारी E P C export promotion council. तो हमारी ई पी सी जो है बहुत ही अच्छा हेल्प करती है Export में। तो वो लोग बायर का लिस्ट भी हमें प्रोवाइड करते हैं, कई बार उसके पास अवेलेबल होता है तो वो लोग हमको बायर का लिस्ट भी प्रोवाइड करते हैं। तो आप उसे कांटेक्ट करके बायर का लिस्ट ले सकते हो, जैसे कि अपेडा हो गया, फिर जो है E P C engineering export promotion council है, फिर कमोडिटी बोर्ड जिसमें के आप टी में काम करते हो, tea board, coffee board, spices board, तो इसको भी आप कांटेक्ट करके बायर का लिस्ट ले सकते हो। तो one of the ways of finding buyer is like export promotion council. उसके बाद आता है गवर्नमेंट एम्बेसीज। यस, हमारी एम्बेसी हर कंट्री में है, हमारी जो एम्बेसी है वो हर कंट्री में है। तो वहां पे आप मेल करके, जैसे कि कई लोग मुझे पूछते हैं सर उसका कॉन्टैक्ट नंबर कहाँ मिलेगा, तो आप देख सकते हो यहाँ पे उसके कॉन्टैक्ट नंबर है, तो उसको मेल करके, जो हमारी एम्बेसी है उसको मेल करके भी आप इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो, उसको मेल करके भी इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो, बाहर का डेटा निकाल सकते हो, पर आपको प्रॉपर आना चाहिए। कई लोग मेरे पास आते हैं, प्रैक्टिकल आते हैं और बोलते हैं कि सर मैंने मेल तो किया, रिप्लाई नहीं आया।
तो प्रॉपर उसके लिए आपको प्रोफेशनल लर्न करना पड़ेगा, प्रोफेशनल सीखो, अच्छी तरह से मेल करोगे तो रिप्लाई आएगा ना। मैं तो मेल करता हूँ, रिप्लाई आता है। तो ये चीज़ें लर्निंग की चीज़ है, थोड़ा सीखो, प्रैक्टिस करो। यस, बहुत प्रैक्टिकल चीज़ है, आपको Export करना है तो प्रैक्टिस करो। क्या करो, प्रैक्टिस करो, तब आप लर्न करोगे, तब जाके आपका काम होगा। तो जो है इंडियन एम्बेसी को आप कांटेक्ट कर सकते हो, अलग अलग देश में, लाइक जर्मनी है, फिर ब्राज़ील है, अलग अलग कंट्रीज में जो है हमारी एम्बेसीज वहाँ पे अवेलेबल है, वो लोग हेल्प करने के लिए भी रेडी है। बट हमें कैपेबल बनना पड़ेगा ना। यहाँ पे क्या हो रहा है, जो मैंने देखा है मैंने देखा है कि यहाँ पे एक ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, मेहनत करनी पड़ेगी, सीखना पड़ेगा। तो आप मेहनत करो, सीखो, एक्सपीरियंस लो और काम करो। यस, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी इंटरनेशनल बिजनेस के अंदर। तो बाहर फाइंड करना ईजी है, बट थोड़ा हमें क्या करना पड़ेगा कि कौन से वे से जाना है हमें डिसाइड करके उसके ऊपर फोकस करना पड़ेगा। बी फोकस, एक ही इंपॉर्टेंट चीज़ है बाहर फाइंड करने में, बी फोकस। उसके बाद आता है पर्सनल मीट। अब विदेश में जाके विदेश में जाके बायर को पर्सनली मिल सकते हो। क्या कर सकते हो, पर्सनली मिल सकते हो, कोई एग्जीबिशन में जा सकते हो, या डायरेक्ट आप ऐसा प्लान करो कि कोई कंट्री को टारगेट किया, जैसे कि केन्या, अफ्रीका के अंदर केन्या कंट्री है, उसको आपने टारगेट किया, तो वहां पे आपका जो भी प्रोडक्ट है, सपोज जींस पैंट है, आपको जींस पैंट Export करना है, केन्या के अंदर Export करना है, तो वहां के जो भी होलसेलर है, डीलर्स है, जो इंपोर्टर्स है गारमेंट्स के, उसके साथ यहाँ से बात करो। बात करने के बाद वो सब डन डन बोलते हैं कि अच्छी बात हो रही है, पांच सात लोगों से बात हो रही है जो पॉजिटिव है। इसके बाद आप यहाँ से प्लानिंग करो, यहाँ से वहां जाओ और सबसे मिलो और एक दो से डील डन कर दो। सबसे नहीं करना, ये भी प्रैक्टिकल है। सीखो कि सर मैं तो गया, सब सब लोग हाँ बोलेंगे, अरे सबसे करना ही नहीं है हमें, हमें एक दो बायर मिल जाए इनिशियल लेवल पे, बहुत अच्छी बात है। तो ये सब चीज़ें आप जो है कर सकते हो। और अभी के ज़माने में, ऑनलाइन के ज़माने में, मैंने पहले भी बता दिया, सोशल मीडिया वगैरह में बहुत ईजी हो गया है। पर्सनल Visit, आप मैंने बताया आपको पर्सनल Visit आप कर सकते हो, जा सकते हो। तो ये सारे जो है वेज मैंने आपको बताया फाइंडिंग BUYERS. तो इसमें से आप क्या कर सकते हो, देखो आप क्या कर सकते हो, आपको Export करना है तो आपको बायर फाइंड करना है, तो जो सबसे अच्छा रास्ता है सोशल मीडिया का यूज यूज कर सकते हो आप, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट कर सकते हो, आप ईमेल मार्केटिंग कर, दूसरे वे बता रहा हूँ, ईमेल मार्केटिंग कर सकते हो, कहीं न्यूज़पेपर या कि एस टीवी में एडवर्टाइजमेंट भी दे सकते हो, फिर एग्जीबिशन में जा सकते हो। फिर इसके बाद जो है हमारी डेटा जो हमारी गवर्नमेंट जो जो हमको प्रोवाइड कर रही है, एम्बेसी प्रोवाइड कर रही है, हमारी Export प्रमोशन काउंसिल प्रोवाइड कर रही है, तो इससे डेटा लेके आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो। मैं आपको बताऊं Export करने में सीक्रेट क्या है, मैं आपको बताने वाला हूं यहाँ पे सीक्रेट क्या है Export करने में। ये यहाँ पे देखो, बायर ढूंढना बड़ी बात नहीं है, बायर को कन्विंस करना वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। और उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा अभी मैं बता दूं। उसके लिए आपको पहले तो सीखना पड़ेगा और उसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। यस, ये एक प्रोसेस है। अगर आप कार ले लो, देखो कार ले लो तो ड्राइविंग नहीं आ जाता है, आपको सीखना पड़ता है। तो इसके लिए आपको जो है आपको आपको सीखना पड़ेगा, यही इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग बायर ढूंढ रहे हैं पर सबको नहीं मिल रहे। क्यों? क्योंकि उसको प्रॉपर वे पता नहीं है। बायर फाइंड करने का प्रॉपर वे पता नहीं है। बायर का लिस्ट मिल जाता है बट how to convince वो बायर को उसको पता नहीं है। तो ये चीज आपको सीखनी पड़ेगी। आप कहीं से भी सीखो, इसमें वो बात नहीं, आप कहीं से भी सीखो, बट सीखो, प्रैक्टिस करो और डील को डन करो। और प्रैक्टिकली आप सीखना चाहते हो तो मेरा ऑनलाइन ट्रेनिंग भी रहता है, ऑफलाइन ट्रेनिंग भी रहता है, उसमें आप ज्वाइन कर सकते हो और मैं पूरा इनसाइड ऑफ इंटरनेशनल बिजनेस के बारे में आपको पूरा बताऊंगा, सिखाऊंगा। एंड वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिएगा कि इसमें कौन सा वे सबसे बढ़िया लगा आपको। यहाँ पे नीचे कमेंट कीजिए और, और कुछ भी क्वेरी है तो भी कमेंट कीजिए, मैं आपको उनसा उसका आंसर वीडियो के माध्यम से जरूर से दूंगा। Let's go global together. Thank you.